हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अगर आप बीएससी कर रहे हैं, बीटेक कर रहे हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल से तो वीडियोस पढ़ते ही हैं। बट हाँ, इसमें अगर आप gate exam या CSIR NE या आईआईटी या सीयूईटी पीजी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और खास करके gate engineering mathematics, तो बच्चों को दिक्कत आती है कि सर आपकी थ्योरी तो बहुत अच्छी है, पर सर अगर हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करें जस्ट लाइक गेट, तो सर वहाँ पे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है ये ट्रिक हमें कहीं ना कहीं नहीं आती है। तो इस पर आप थोड़ा सा काम करिए। तो मैंने इस पर काम करना शुरू किया। ऐसे मैंने काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड किए अगर आप gate exam की तैयारी कर रहे हैं, खास करके जो इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। इसी सीरीज़ के अंदर आज मैं आपके सामने टेलर सीरीज़ के क्वेश्चंस कराने वाला हूँ कि कैसे हम आ, कोई भी फंक्शन हमारे पास दे रखा है तो उसका एक्सपांशन कर सकते हैं। इसके अंदर मैक्लोरिन सीरीज़ का भी कंसेप्ट आज हम सीखेंगे। तो सुनिए, सीरीज़ आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है एंड इस पे बेस्ट क्वेश्चंस आप हमारे एप्लीकेशन पे जाके कर सकते हैं मैथ्स केयर ऐप पे, एंड इसका जो पीडीएफ नोट्स है वो भी आपको हमारे मैथ्स केयर ऐप पे मिल जाएगा। तो सुन शुरू करते हैं। तो बात करी जाए Taylor's infinite series, f x be the function, then इसमें हमारे पास कोई भी फंक्शन का अगर एक्सपांशन करना हो तो ये हमारे पास एक्सपांशन का फार्मूला होता है। अगर आप देखेंगे that is f a plus h is equal to f a plus h f dash a plus h square upon two factorial f double dash a. इस तरह से ये सीरीज यहाँ पे चलती रहती है, राइट। अगर मैं बात करूँ सुन आपके सामने यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर मैं आपके सामने बात करूं कि ये जो इनफाइनाइट सीरीज है इसमें a plus H की जगह मैं x रख दूं तो बेटा ये हमारे पास एफ एक्स हो जाएगा is equal to f a plus x minus a f dash a upon one factorial plus next अगली जो टर्म आएगी वो आएगी x minus ए का whole square upon two factorial f double dash a. इस तरह से ये हमारे पास सीरीज चलती रहती है। अगर यहाँ पे जो a point है इसको जीरो रख दिया जाए, क्या रख दिया जाए इसमें जीरो रख दिया जाए, ये हमारे पास टेलर सीरीज एक्सपांशन है about point x is equal to a. पर अगर मैं a को जीरो कर दूं तो सुन ये जो सीरीज होगी ये हमारे पास मैक्लोरिन सीरीज बन जाती है। तो मैक्लोरिन सीरीज में क्या होता है सुन, सेम टू सेम ही, बस एक ही जगह हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाता है जीरो हो जाता है। आप बोलोगे गुरुजी इसकी जरूरत क्या है। सुन अगर बाई चांस आप एग्जाम दे रहे हो और आप भूल गए किसी फंक्शन की सीरीज, मान लीजिए आपके पास कोई फंक्शन दे रखा है that is f x is equal to टेन एक्स। आपको भैया टेन एक्स की सीरीज नहीं पता है, या चलो टेन एक्स की पहले साइन एक्स की सीरीज देख लेते हैं, है ना। या फिर अगर आपसे बोला जाए कि भैया f x is equal to cos x की सीरीज क्या होगी, राइट। तो सुन कैसे हम यहाँ पे इसकी सीरीज को निकालते हैं। तो हमारे पास सबसे पहले जब भी इस प्रकार की कोई भी सीरीज पूछे और हमें कुछ ना बोले तो ऐसे केसेस में हम ओरिजिन के रेस्पेक्ट में इसकी सीरीज निकालते हैं। तो सुनो हमारे पास जो सीरीज होगी वो ये होगी सुन, अगर इस फंक्शन की सीरीज निकालना चाह रहा हूँ तो सुन ये आएगा एफ जीरो, देन हमारे पास x upon one factorial f dash zero plus x square upon two factorial f double dash zero plus x cube upon three factorial f triple dash zero. इसमें ये हमारे पास मैक्लॉरिन सीरीज एक्सपेंशन होता है जो कि टेलर सीरीज में ए की जगह जीरो रखने पर आता है। सुनिए हमारे पास फंक्शन दे रखा है, आपको इस फंक्शन में अगर हमें ये वैल्यूज पता पड़ जाए तो हमारा काम खत्म हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, ये जो फंक्शन है इसको एक बार डिफरेंशिएट कर लेते हैं। तो सुन साइन का डेरिवेटिव हमारे पास कॉस एक्स आता है, इसका एक और बार अगर मैं डिफरेंशिएट करता हूँ तो कॉस का हमारे पास माइनस का साइन एक्स आ जाता है। फिर अगर मैं इसको एक और बार करता हूँ तो सुन माइनस, तो ये हमारे पास कॉस एक्स, इस तरह से हम यहाँ पे इसका करते जाते हैं। हम क्या करेंगे, इसमें हमें वैल्यू रखनी है तो एक तो हमें एफ जीरो चाहिए तो साइन जीरो जीरो होता है, एक हमें एफ डैश जीरो चाहिए तो कॉस जीरो वन होता है, एक हमारे पास एफ डबल डैश जीरो चाहिए तो ये जीरो हो जाएगा, एक हमारे पास एफ ट्रिपल डैश जीरो चाहिए तो बेटा ये हमारे पास माइनस वन हो जाएगा। तो सुन ये सब वैल्यू हम वन बाय वन यहाँ पे पुट करते जाएंगे तो हमारे पास एफ एक्स की वैल्यू हम रख रहे हैं साइन एक्स एंड सुन यहाँ पे एफ जीरो जीरो आ रहा है, सुन एफ डैश जीरो की वैल्यू वन आ रही है तो ये आएगा सुन x upon one factorial and सुन ये तो डबल डैश जीरो आ रहा है तो ये जीरो हो जाएगा। यहाँ पे ट्रिपल डैश जीरो की वैल्यू माइनस वन आ रही है तो सुनिए आएगा x cube upon three factorial. तो इस तरह से ये हमारे पास सीरीज आती है। तो सुन साइन एक्स की जो सीरीज होती है इसको हम इस तरह से भी यहाँ पे लिखते हैं, है ना। ये हमारे पास इसका सीरीज एक्सपांशन होता है। इसी प्रकार से अगर आपको कॉस एक्स की बोला जाए तो कॉस एक्स में करना क्या भैया, कहानी तो ये कि बस हमें क्या करना है सुन एफ एक्स है ना, एफ डैश एक्स तो कॉस का हो जाएगा माइनस का साइन एक्स है ना। देन डबल डैश एक्स की बात करें तो सुन माइनस का ये हो जाएगा कॉस एक्स, फिर कॉस का डेरिवेटिव करेंगे तो सुनिए माइनस का साइन एक्स आएगा तो ये प्लस का साइन एक्स आ जाएगा। अब सुन क्या करना भैया, जीरो की वैल्यू रखते जाइए, है ना। तो हम क्या करेंगे सुन एफ जीरो हमारे पास कॉस जीरो वन होता है, है ना, dash zero sine zero zero हो जाएगा, डबल डैश जीरो सुनिए हमारे पास हमारा माइनस वन हो जाएगा, ट्रिपल डैश जीरो की बात करी जाए तो ये जीरो हो जाएगा, राइट। तो ये सब वैल्यू उठा के आप यहाँ रख दीजिए तो यहाँ से हमारे पास किसकी सीरीज आ जाएगी स्टूडेंट, कॉस एक्स की सीरीज आ जाएगी। तो कॉस एक्स की सीरीज हमारे पास क्या होती है स्टूडेंट, एफ जीरो की वैल्यू वन, एफ डैश जीरो की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी स्टूडेंट, जीरो आ रही है, then f double dash zero की वैल्यू माइनस वन आ रही है तो माइनस का x square upon two factorial. इस तरह से हमारे पास ये सीरीज आती रहती है, राइट। तो हमें यहाँ पे इसको इजीली समझ सकते हैं। अगर बाई चांस एग्जाम में आपसे ये पूछ लिया जाए कि भैया what is the series of log one plus x, क्या बोले कि अगर एफ एक्स हमारे पास लॉग वन प्लस एक्स है तो इसकी सीरीज क्या होगी। तो सुन जब भी ऐसा प्रश्न आता है तो हम क्या करेंगे, सुन इसका डेरिवेटिव निकालेंगे। तो इसका डेरिवेटिव होता है one upon one by x. इसमें डबल ऑर्डर डेरिवेटिव की बात करी जाए तो बेटा ये आएगा माइनस का one upon one plus x का होल स्क्वायर। अगर मैं इसका ट्रिपल ऑर्डर डेरिवेटिव की बात करूं तो सुनिए आएगा माइनस, तो आई थिंक ये प्लस का टू हो जाएगा, divided by one plus x का क्यूब, है ना। अगर मैं बात करूं कि जीरो पे हमारे पास इनकी वैल्यूज क्या होगी, तो सुन जैसे जीरो रखेंगे तो लॉग वन जीरो हो जाता है, है ना। जैसे हम डेरिवेटिव में जीरो की वैल्यू रखेंगे तो वन बाय वन हो जाएगा। सुन डबल डैश जीरो मतलब जहां पर भी एक्स वहां जीरो रखेंगे तो बेटा ये माइनस वन हो जाएगा। इसी प्रकार से ट्रिपल डैश जीरो की बात करी जाए तो यार ये हमारे पास टू हो जाएगा। ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इन सब की वैल्यू हो जाएगी, राइट। अब हम जानते हैं हमारे पास सीरीज एक्सपेंशन ये होता है। अगर मैं इसका सीरीज एक्सपेंशन करना चाहूँ तो बेटा मैं यहाँ लिख रहा हूँ तो log one plus x is equal to बेटा एफ जीरो, एफ जीरो की वैल्यू जीरो आ रही है। देन सुन एफ डैश जीरो ये हमारे पास वन आ रहा तो ये एक्स हो जाएगा। सुन एफ डबल डैश जीरो की वैल्यू माइनस वन आ रही तो ये हमारे पास एक्स स्क्वायर बाय टू हो जाएगा। सुन x cube by three factorial यहाँ पे टू आ रहा है तो थ्री फैक्टोरियल में टू मतलब सिक्स और टू तो ये वन बाय थ्री हो जाएगा। तो सुन ये आएगा हमारे पास एक्स क्यूब बाय थ्री। तो सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, लॉग वन प्लस एक्स का सीरीज एक्सपेंशन होता है, राइट। अब कभी कभी एग्जाम में हमें पर्टिकुलर पॉइंट पे पूछ ले, जैसे आपसे पूछे कि like find find series expansion expansion of sine x at x is equal to pi by two, है ना। आपसे ये पूछे भैया x is equal to pi by two पे साइन एक्स का सीरीज एक्सपेंशन करिए, तो भैया क्या करोगे आप? तो सुन जब भी ऐसा प्रश्न आता तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, सुन यहाँ पे हमारे पास टेलर सीरीज का कंसेप्ट पता होना चाहिए। तो f x is equal to बेटा यहाँ पे कुछ नहीं, जीरो की जगह पाई बाय टू आ जाएगा बस, है ना। X minus pi by two की power one upon one factorial f dash pi by two हो जाएगा, plus x minus pi by two का whole square upon two factorial f double dash pi by two. सुन इसी प्रकार से ये चलता रहता है, क्लियर है। अब हम क्या करेंगे सुन, ये हमारे पास साइन एक्स रह गया, अब मैं साइन एक्स को रख देता हूँ यहाँ पे ना, क्योंकि मुझे इसकी वैल्यू चाहिए। तो एफ एक्स हमारे पास साइन एक्स है, इसी प्रकार से मैं एफ डैश की बात करूंगा तो बेटा ये हमारे पास क्या आएगा सुन, कॉस एक्स हो जाएगा। इसी प्रकार से डबल डैश एक्स की बात करूंगा तो कॉस का हमारे पास माइनस साइन एक्स हो जाएगा, राइट। अब हमें क्या करना है सुन, यहाँ पे पाई बाई टू पे वैल्यू रखनी है। तो सुन हम जानते हैं पाई बाई टू तो बेटा साइन पाई बाई टू वन होता है, f dash pi by two बेटा कॉस पाई बाई टू की वैल्यू जीरो होती है, f double dash pi by two बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू वन होती है, है ना। ये सब वैल्यू उठा के आप यहाँ रख दीजिए। तो सुन यहाँ से हमारे पास आएगा ये sine x sine pi by two, है ना, साइन पाई बाई टू हमारे पास वन होता है, बेटा f dash pi by two तो जीरो हो जाएगा, है ना। फिर ये आएगा हमारे पास x minus pi by two का whole square upon two factorial, है ना, और माइनस वन है, है ना। तो सुन यहाँ पे माइनस कर दीजिए, तो सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इसका सीरीज एक्सपेंशन आ जाएगा। तो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर आपको सीरीज एक्सपेंशन निकालना है तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं। कभी कभी एग्जाम में आपसे ये भी पूछ लिया जाता है कि फाइंड द कोफिशिएंट ऑफ, अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछे कि find the series expansion of sine x at x is equal to pi by two and also find the coefficient of, क्या बोले, Coefficient of x minus pi by two की पावर फोर। आप सब बोले कि इसका कोफिशिएंट क्या होगा x minus pi by two की पावर फोर का। तो सर हम जानते हैं कि जब हमारे पास पावर वन है तो f dash pi by two upon one factorial इसका कोफिशिएंट है। अगर दो पावर है तो double double order derivative upon two factorial इसका कोफिशिएंट है। अगर इसकी बात करें तो इसका जो कोफिशिएंट होगा वो हमारे पास क्या होगा student, f fourth derivative pi by two upon four factorial. ये ध्यान देने की जरूरत है। तो सुन हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसका फोर्थ ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा। तो सुन थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव पहले निकाल लेते हैं, है ना। तो साइन एक्स का हो जाएगा सुन minus cos x. Again cos x की बात करेंगे तो ये माइनस साइन एक्स होगा तो माइनस माइनस प्लस होगा। तो बेटा ये वैल्यू उठा के रख दीजिए। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है सुन, sine pi by two upon यहाँ पे क्या होगा फोर फैक्टोरियल मतलब चौबीस। बेटा इसका जो आंसर आएगा वो एक बटा चौबीस आ जाएगा, राइट। तो यार ये आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। इसी प्रकार से जैसे मैं आपसे बोलूं कि भैया लॉग वन प्लस एक्स के सीरीज एक्सपेंशन में x की पावर फाइव का कॉफिशिएंट क्या आएगा, क्या बोले x पावर फाइव का। तो बेटा x पावर फाइव का कॉफिशिएंट निकालना है तो हम जानते हैं x पावर फाइव का जो कॉफिशिएंट आएगा वो हमारे पास क्या आएगा स्टूडेंट, इसका fifth order derivative upon five factorial आएगा। तो बेटा क्या करना पड़ेगा, अगर हमें x पावर फाइव का कॉफिशिएंट निकालना है तो इसका पांच बार डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा एंड then फिर हम इसका क्या कर सकते हैं, वैल्यू पुट करके निकाल सकते हैं, है ना। तो इस प्रकार से हम कर सकते हैं। सो यही टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, खास करके gate exam की बात करी जाए। So this is the question for a small value of h, the Taylor series expansion for x plus h is. तो सुनिए सीधा सीधा फार्मूला है, इसका ये वाला आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। I think यहाँ पे ऑप्शन की बात करी जाए तो ये दोनों ऑप्शन गलती से सेम हो रहे हैं, बट एक्चुअली यहाँ पे ये एक पूरा पूरा यहाँ पे क्या आ रहा है स्टूडेंट, माइनस माइनस आ रहा है यहाँ पे, है ना, ठीक है। तो सुनिए यहाँ पे हमारे पास ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। The Taylor series expansion of sin x upon pi minus x at x is equal to pi, है ना। तो सुन जब भी इस प्रकार का प्रश्न आए तो हमारे पास दो तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। एक तरीका तो ये हो सकता है कि f x is equal to यहाँ पर हम ले लें f pi plus x minus pi upon one factorial f f dash pi, है ना। फिर ये आएगा x माइनस पाई का whole square upon two factorial f double dash pi. एक तरीका तो हमारे पास ये हो सकता है ना कि इसका डेरिवेटिव निकाले, पर इसमें इसका डेरिवेटिव थोड़ा सा भारी पड़ जाएगा क्योंकि sine x upon x minus pi तो u अपॉन we से डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। तो हमारे पास इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक तरीका और भी होता है, और वो तरीका हमारे पास यहाँ पे क्या होता है ये मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। पर इसमें मैं आपको एक समझाना चाहता हूँ, एक थोड़ा कंसेप्ट समझाना चाहता हूँ। जब भी इस प्रकार का कोई भी प्रश्न आए तो आपको यहाँ पे क्या करना है स्टूडेंट, वैल्यू पुट करके भी इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं। आप बोलोगे सर कैसे इसकी वैल्यू पुट करेंगे, तो सुन साइन की वैल्यू अगर आप पाई रखते हैं यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा पाई है ना, तो बेटा पाई रखेंगे तो ये जीरो बाय जीरो आ रहा है, है ना। तो जीरो बाय जीरो आ रहा है तो ये डीएल हॉस्पिटल लगाएंगे, है ना। तो जब डीएल हॉस्पिटल लगाएंगे तो सुनिए आएगा limit x tends to pi, sine का करेंगे तो I think ये आएगा कॉस एक्स एंड नीचे हमारे पास वन आएगा, और इसकी वैल्यू रखेंगे तो ये cos pi that is equal to minus one, मतलब इसकी पहली टर्म जो है वो माइनस वन आनी चाहिए। मतलब यहाँ पे ये और ये दो ऑप्शन हमारे पास करेक्ट हो सकते हैं, ये तो हमारे पास करेक्ट नहीं होगा, राइट। एक आइडिया इससे आपको लग जाएगा। और नॉर्मली हमारे पास जब भी साइन की सीरीज आती है उसमें हमारे पास जो टर्म आती है वो पावर थ्री आती है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मुझे लगता है प्रिंटिंग मिस्टेक नजर आ रही है मेरे को, पर नीचे x माइनस पाई का डिवाइड हो रहा है, मतलब x माइनस पाई का डिवाइड हो तो हाँ क्यूब स्क्वायर ही आएगा यहाँ पे। पर सुन, जब भी हम साइन x की सीरीज बात करते हैं तो एक माइनस और एक प्लस आता है, तो सुन यहाँ दोनों माइनस है, यहाँ पे माइनस प्लस है, मतलब हमारे पास ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पर अगर आप बोलोगे नहीं सर आप तो मेथड बताओ सर, ये तो ठीक है आपने शॉर्ट ट्रिक बता दी, सुन मेथड भी बता सकता हूं मैं। इधर देखिए साइन एक्स है ना, तो क्या करता हूं सुन x minus pi plus pi कर लेता हूं इसको, मैं क्या कर लेता हूं सुन, मैं इसको ऐसा कर देता हूं, कर सकता हूं मैं क्या इसका ऐसा है ना बेटा, मैंने पाई को जोड़ा पाई को माइनस किया, राइट। अब साइन पाई प्लस थीटा, सुनिए pi plus theta third quadrant में आता है और थर्ड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है स्टूडेंट, नेगेटिव होता है। तो क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, माइनस का sine x minus pi divided by x minus pi हो जाएगा। और हम जानते हैं सुन, अभी मैंने आपको बताया था कि साइन एक्स की सीरीज आपके पास क्या होती है सुन, x minus x cube upon three factorial है ना बेटा, ये हमारे पास सीरीज होती है। तो बेटा मैं क्या करूंगा, माइनस का one upon x minus pi तो बाहर रख लेता हूँ, सीरीज को खोलता हूँ तो ये आएगा सुन एक्स माइनस पाई है ना भाई, एक्स की जगह रखना है ना, माइनस एक्स माइनस पाई की पावर थ्री अपॉन थ्री फैक्टोरियल, सुनिए हमारे पास टर्म आएगी। जब इसको अंदर की तरफ लेके जाएंगे तो सुनिए माइनस वन हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस होगा, एक्स माइनस पाई का whole square upon three factorial, बेटा ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी सीरीज आएगी, मतलब डी ऑप्शन हमारे पास करेक्ट आ जाएगा। क्लियर। आगे बढ़ते हैं। जैसे हमारे पास ये सीरीज दे रखी है, आप बोलोगे सर हमें कुछ नहीं बोल रखा है, इसका मतलब आपको ओरिजिन पे चेक करना है, है ना, मतलब जीरो पे चेक करना है, राइट। जीरो पे चेक करेंगे तो एक बार जीरो पुट कर दो, sine zero zero, cos zero की वैल्यू टू आ रही, मतलब इसकी पहली टर्म टू होनी चाहिए, पर पहली टर्म तो टू ही दे रखी है, तो फिर तो दिक्कत ही नहीं है, फिर तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, सुन करना पड़ेगा, है ना। तो बेटर तरीका बेटर तरीका तो ये है कि आप अगर आपको साइन एक्स की सीरीज पता है तो बेटा लिख दीजिए यहाँ पे x minus x cube upon three factorial plus x five upon five factorial, है ना बेटा, ये हमारे पास सीरीज होती है। और यहाँ पे कॉस एक्स की सीरीज क्या होती है student, one minus x square upon two factorial plus x power four upon four factorial, बेटा ये हमारे पास सीरीज आएगी, है ना। अगर हम देखेंगे तो सुन इसकी पहली टर्म हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, टू आएगी, है ना। हम देखेंगे सबसे पहले एक्स कांस्टेंट टर्म, फिर एक्स की टर्म, तो एक्स की टर्म हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, थ्री एक्स आएगी। फिर हम एक्स स्क्वायर की टर्म देखेंगे तो टू से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का एक्स स्क्वायर आएगा। तो सुन two plus three x minus x square की बात करी जाए तो आई थिंक इसी में आ रहा है, बाकी तो नजर नहीं आ रहा है। सुन ये ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। सुन इस क्लास के पीडीएफ नोट्स और इस पे बेस्ड जो क्वेश्चंस और भी प्रैक्टिस करना चाहते हैं या इस पे आप टेस्ट सीरीज देना चाहते हैं, ये सब कुछ फ्री है मैथ्स केयर ऐप पे। आप मैथ्स केयर ऐप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि एंड्रॉइड एंड आईओएस पे अवेलेबल है। इसमें जैसे ही आप मैथ्स केयर ऐप पे लॉगिन करेंगे वहां पे आपसे ओटीपी और आपका मोबाइल नंबर पूछेगा। मोबाइल नंबर डालते ही आपके पास ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद इस टाइप से आपको टाइल्स दिखेंगे। यहाँ पे जो फर्स्ट वाली टाइल है जहां पर CSIR NET and GATE लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है। सुन जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो सुन यहाँ पे courses for CSIR NET and GATE लिखे हुए आ जाएंगे।
जैसे आप इसको स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे gate 2025 फ्री कोर्स दिख जाएगा या gate 2025 engineering mathematics free course आप सर्च कर सकते हैं, ये कोर्स आपको नजर आ जाएगा। जैसे इस कोर्स को आप ओपन करेंगे तो सुन यहाँ पे आपको free classes, notes and free practice questions यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। सुन मेरा एक ही ऑब्जेक्टिव है कि जो भी स्टूडेंट gate exam की तैयारी कर रहा है विथ इंजीनियरिंग सब्जेक्ट, तो उसका जो engineering mathematics का कंटेंट है वो आपको यहाँ पे पीडीएफ की फॉर्म में जो क्लास ले रहा हूं उसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। एंड then उस पर बेस्ड आप और भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं तो उसके क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे एंड आप टेस्ट सीरीज भी यहाँ पे दे सकते हैं। आप इस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं। सुनिए हमारी क्लास वन है, इस क्लास के जो नोट्स है वो आपको यहाँ दिख जाएंगे, प्लस यहाँ पे आप टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। जैसे अटेम्प्ट करेंगे तो आपको इस तरह से क्वेश्चंस यहाँ पे मिल जाएंगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में the third term in the Taylor series expansion of e की power x about a. Soon third term पूछ रहा है, तो थर्ड टर्म हमारे पास क्या होती है? वैसे नॉर्मली अगर हम बात करें पर्टिकुलर पॉइंट के अबाउट एक्सपेंशन की बात कर रहा है तो सुनिए आएगा एफ ए प्लस यहाँ पे आएगा ये, like x minus a power one f dash a upon one factorial. इसी प्रकार से x माइनस ए का whole square double dash a upon two factorial. आपसे क्या बोल रहा है सुन, थर्ड टर्म पूछ रहा है। I think this is the third term, right? तो थर्ड टर्म ये, तो भैया हम क्या करेंगे, हमारे पास e की power x that is f x is equal to e की पावर x दे रखा है। बेटा इसका एक बार डेरिवेटिव करूंगा तो भी e की पावर x ही आएगा, दो बार डेरिवेटिव करूंगा तो भी e की पावर x ही आएगा। मुझे चाहिए डबल डैश a, तो जहां पर भी x है वहां पे a रख देता हूं तो e की पावर a आ जाएगा। And this is our third term, ये हमारे पास थर्ड टर्म है। तो बेटा आएगा x माइनस ए का whole square upon two factorial, तो टू ही आएगा एंड e की power a is the answer. I think हमारे पास बी ऑप्शन क्या हो जाएगा सुनिए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। The Taylor series expansion of sine x, भैया साइन एक्स का एक्सपांशन क्या होता है इसमें मैं आपको बता दिया। साइन एक्स का एक्सपांशन हमारे पास क्या होगा, ये होगा x minus x cube upon three factorial plus x power five by five factorial. तो इसको तुमने स्टार्ट में बता दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ये बोल रहा है the Taylor series expansion of sine x about x is equal to pi by six. तो अगर हम about x is equal to pi by six की बात करें तो ये आएगा f x is equal to f pi by six x minus pi by six upon one factorial f dash pi by six plus x minus pi by six का whole square upon two factorial f dash pi by six. इसमें यहाँ पे ये चलता रहेगा। क्लियर है, है ना? आगे चाहो तो आप आगे और भी लिख सकते हैं। सुनिए इसको ऐसा लिख सकते हैं x minus pi by six का cube upon three factorial f triple dash pi by six. सुनिए हमारे पास चलता रहेगा, राइट।
अब हमें साइन एक्स की बात कर रहा है तो सुन क्या करेंगे, सबसे पहले साइन एक्स को पकड़ेंगे, है ना। तो सुन f x is equal to sine x ले लीजिए, है ना। सुन हमारे पास बोला जा रहा है f x is equal to sine x, फिर इसका डेरिवेटिव निकालते हैं तो एफ डैश एक्स सुनिए आएगा हमारे पास कॉस एक्स। सुन डबल ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे तो कॉस का आ जाएगा माइनस का साइन एक्स, है ना। फिर ट्रिपल डैश डैश की बात करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का कॉस एक्स। एफ यहाँ पे पाई बाई सिक्स रखते हैं तो pi by six sine pi by six की वैल्यू जो होती है वो वन बाई टू होती है, है ना। अब सुन यहाँ पे डैश में पाई बाई सिक्स रखते हैं तो सुन इसकी वैल्यू हमारे पास रूट थ्री बाई टू होती है, cos pi by six root three by two होता है ना। फिर double order derivative pi by six रखेंगे, अगेन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा सुन माइनस का वन बाई टू आ जाएगा। सुन ये हमारे पास वैल्यू आएगी, अगर हम ऑप्शन की बात करें तो मतलब सभी डिग्री की टर्म आएगी, मतलब वन टू थ्री सब ये है तो मतलब यहाँ पे हमारे पास टू होना चाहिए, फाइव नहीं होना चाहिए, हाँ ठीक है। सुन ध्यान दे देंगे यहाँ पे डबल डैश आएगा, फिर हम क्या करेंगे सुन यहाँ पे triple dash pi by six रखेंगे तो यहाँ पे सुन इसकी वैल्यू जाएगी माइनस का रूट थ्री बाई टू, है ना। सुन ये सब वैल्यू उठा के आप यहाँ रख दीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे हमारे पास इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, अगर आप सब वैल्यू उठा के रखेंगे तो सुन f x is equal to, बेटा पहली टर्म हमारे पास वन बाई टू आ रही है, दूसरी टर्म हमारे पास आ रही है सुन रूट थ्री बाई टू, है ना, x minus pi by six plus तीसरी टर्म हमारे पास यहाँ पे क्या है सुन माइनस वन बाई टू आ रही है, राइट। तो ये माइनस वन बाई टू और ये वन बाई टू यहाँ आ रहा है ना तीसरी टर्म, तो ये वन बाई फोर हो जाएगा and x minus pi by six का होल स्क्वायर आएगा। इसमें यहाँ थ्री है दैट इज सिक्स, और यहाँ पे f triple dash one by two तो रूट थ्री बाई टू आएगा, तो टू से मल्टीप्लाई होगा तो सुनिए आएगा माइनस का root three upon twelve x minus pi by six की पावर थ्री। सुनिए हमारे पास आएगा तो हमारे पास ए ऑप्शन क्या आ जाएगा, करेक्ट आ जाएगा। इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए, उसको सॉल्व करने में आपको कितना टाइम लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं आपको फिर से बताना चाह रहा हूँ, इस क्लास का पीडीएफ नोट्स, इस पे और भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं तो सुन आप मैथ्स के ऐप पे कर सकते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो सीरीज है ये आपको आगे मिलती रहेगी। अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो हमारा हेल्पलाइन नंबर दे रखा है, इनसे आप बात कर सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम है, ज्वाइन कर लीजिए, क्लासेस की अपडेट मिलती रहती है। और ये हमारा मैथ्स केयर ऐप है जो कि एंड्रॉइड एंड आईओएस पे अवेलेबल है। इसमें मैं आपको फिर से बताना चाह रहा हूँ कि अगर आप बीएससी कर रहे हैं, बीटेक कर रहे हैं, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा जो कंटेंट है वो यूनिवर्सिटी के लिए तो बहुत ही अच्छा है, बट कहीं ना कहीं कॉम्पिटेटिव एज की बात करी जाए तो वहाँ पे शॉर्ट ट्रिक्स एंड कंसेप्ट्स वो हम यहाँ पे सीरीज के माध्यम से आपको सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक करिएगा और कमेंट जरूर करते रहिएगा, क्योंकि यही हमारे लिए एक मोटिवेशन का सोर्स होता है। बाकी मैथ्स के ऐप पे अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं, इसका वीडियो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। स्टूडेंट अगर आप gate exam के बारे में और भी जानकारी रखना चाहते हैं और अगर आपको engineering mathematics का और भी कंटेंट चाहिए तो वो इस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।